सोशल मीडिया पे शेयर किए गए एक पोस्ट के अनुसार 20 साल के बाद ऑन करने पर एक nokia फ़ोन पे 70 प्रतिशत चार्ज मौजूद था। जब हमने इसे गूगल पे खोजा, हमें ऐसे न्यूज़ आर्टिकल्स मिले जो नामी न्यूज़ माध्यमों जैसे न्यूज़ 18 हिंदी, दैनिक भास्कर और नवभारत टाइम्स के websites पर थे। इन तीनों websites पे फ़ोन के मालिक का नाम केविन मूडी दिया गया था, पर दूसरे विषय में कुछ कुछ अंतर है। न्यूज़ 18 पर कहा गया है कि फ़ोन को 20 साल के बाद चलाया गया था, जबकि दैनिक भास्कर और नवभारत टाइम्स में बताया गया कि फ़ोन 19 साल के बाद ऑन किया गया था। न्यूज़ 18 के आर्टिकल में इस न्यूज़ का स्रोत चेस्टर ब्यूगल नाम वेबसाइट को दिया गया है। चेस्टर ब्यूगल का आर्टिकल का हेडलाइन है, Nokia 3310 found in drawer after 20 years still has 70% battery. पर nokia 3310 सन 2000 में लॉन्च हुई थी, मतलब इसके लॉन्च होने से सिर्फ 19 साल हुए हैं। चेस्टर ब्यूगल के अबाउट अस भाग में से ये पता चलता है कि वो एक व्यंग्यपूर्ण यानी सैटरिकल वेबसाइट है। पोस्ट में मौजूद फोटो को यांडेक्स रिवर्स इमेज सर्च करने से हमें express dot co dot U K का आर्टिकल मिला जो 2017 में प्रकाशित हुआ। इस आर्टिकल के मुताबिक फोटो में आदमी का नाम डेव मिचेल है और वो सन 2000 में खरीदा nokia 3310 का इस्तेमाल तब भी कर रहे थे। आर्टिकल में ये कहा था कि मिस्टर मिचेल ने कुछ साल के लिए इस फ़ोन का उपयोग नहीं किया था, पर ये कहीं नहीं था कि वे फ़ोन के बारे में भूल गए या उसमें 70% बैटरी थी। ये सब सिर्फ सैटरिकल आर्टिकल में है। तो अब हमें मालूम है कि ये पोस्ट फेक है। आमतौर पर ऐसे आर्टिकल्स के ओरिजिनल स्रोत को परखना महत्वपूर्ण साबित हो सकता है, क्योंकि अगर वो इस तरह के सैटरिकल वेबसाइट से है जैसे कि इस केस में, तो हमें तुरंत पता लग जाएगा कि इसमें कोई सच्चाई नहीं है।
When you come across a piece of news that seems too ridiculous to be true, don't leave things to doubt. Run searches on Google and Yandex and weigh out the true and false of the situation for yourself by looking at the facts. But first of all, before you hit that forward button, pause.